अस्सलाम वालेकुम। आज की इस क्लास में हम 4th class का जो उर्दू सब्जेक्ट है उसको डिस्कस करने वाले हैं। जैसा कि पिछली क्लासों में 3rd class को मुकम्मल कंप्लीट कर चुके हैं और 4th class में Part-1 को डिस्कस किए हैं। उन क्लासेस अगर आप नहीं देखे हों तो उन क्लासेस की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से देख लीजिए। तो चलिए क्लास को बिना देर किए हुए शुरू करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हों तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बाजू वाले बेल आइकन को दबा दीजिए। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिए कि हमारा पहला सबक है अनोखा पौधा, जिसका मौजू है खुद एतमादी, जिसको लिखने वाले मुसन्निफ़ हैं अनंत नारायण। और यहाँ पर इस सबक के मुताल्लिक़ चंद अल्फाज और मानी दिए गए हैं, जैसा कि मौसीकी जो लफ्ज़ है जिसकी मानी गाना बजाना, सहन जो है आंगन कहते हैं, उसी तरह वायलिन जो है एक साज यानी एक म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट जो है मौसीकी आला कहलाता है और इसी तरह वायलिन कहलाता है। ओके, तो गुमला यहाँ पर है मिट्टी का बर्तन जिसमें पौधे लगाए जाते हैं उसको गुमला कहते हैं। बनफशी रंग यानी बैगनी रंग होता है। गुल मेहंदी यानी एक किस्म का पौधा है। तो हम आगे बढ़ के देखें तो अल्फाज की जमा यहाँ पर देखिए, जैसा कि हम पिछली क्लासों में डिस्कस कर चुके हैं कि वाहिद अकेला होता है, अगर वाहिद बहुत सारे हों तो उसको जमा कहते हैं, यानी एक वाहिद है और एक से ज़्यादा हों तो जमा कहते हैं। जैसा कि ख्याल एक होता है, अगर बहुत सारे ख्याल हों तो उसको ख्यालात कहते हैं। मुकाबला वाहिद है, मुकाबले उसकी जमा है। कीड़ा वाहिद है, कीड़े उसकी जमा है। गुमला की जमा है गुमले। उसी तरह फ़र्द अकेला है यहाँ पे, यहाँ पर बहुत सारे फ़र्द हैं जिनको हम अफराद कहते हैं। ओके, तो यहाँ पर मुंतज़िम जो वाहिद है जिसकी जमा है मुंतज़मीन। और उसी तरह हक जो लफ्ज़ है जो वाहिद है जिसकी जमा है हुकूक। ये रहे अल्फाज की जमा। तो आगे बढ़ के देखिए तो ज़ुबान शनासी, यहाँ पर देखिए कि यहाँ पर चंद जुमले दिए गए हैं, गौर फरमाइए। मोर बहुत खूबसूरत परिंदा है। उसी तरह रमिया ने हरी चूड़ियाँ खरीदी हैं। उसी तरह ये आम बहुत मीठा है। उसी तरह मैसूर पाक बहुत लजीज होते हैं। यहाँ पर चंद अल्फाज पर अंडरलाइन किए गए हैं यानी ख़त कशीदा किए गए हैं, जैसा कि खूबसूरत जो लफ्ज़ है उस पे और हरी मीठा, लजीज। ये अल्फाज जो हैं ख़त कशीदा किए गए हैं, जैसा कि ये अल्फाज जो है उसके आगे यानी जुमले में मौजूद इस्म की खासियत को, खुसूसियत को, सिफत को इजहार करते हैं। ऐसे अल्फाज जो इस्म का रंग या मज़ा या हालत या खुसूसियत या कैफियत को इजहार करे, बयान करे, तो उसको क्या कहते हैं? सिफत कहते हैं। इसको अंग्रेज़ी में एडजेक्टिव कहते हैं। यानी चाहे वो शख्स हो या चीज़ हो या जगह हो, यानी इस्म, जब इस्म का कोई खासियत खुसूसियत हो, उसको इजहार करने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला लफ्ज़ क्या कहलाता है? सिफत कहलाता है। तो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हमारा अगला सबक है उमंग। यहाँ पर देखिए कि जिसका मौजू बचपन की अहमियत है, जिसको लिखने वाले मुसन्निफ़ा जो हैं मेरी लिन हर्ष हैं। यहाँ पर चंद अल्फाज और मानी दिए गए हैं, जैसा कि पर्जे यानी किसी मशीन के छोटे छोटे हिस्से जो हैं, पार्ट्स हैं, उसको पर्जे कहते हैं। ज़राई कॉलेज यानी खेती बाड़ी के उलूम सिखाने का इदारा, काश्तकारी यानी खेती बाड़ी। इसी तरह जदीद तरीके यानी नए नए तरीके, न्यू मेथड्स, सलीक़े से यानी अच्छे तरीके से, तजुर्बागाह यानी एक्सपेरिमेंट लैब यानी एक्सपेरिमेंट रूम, उसको उर्दू में कहते हैं, जहाँ पर तजुर्बे किए जाते हैं उसको तजुर्बा गाह कहलाता है। और उसी तरह मुफीद यानी फ़ायदामंद। यहाँ पर देखिए कोह पैमा यानी ऊंचे ऊंचे पहाड़ों पर चढ़ने वाला, इसको कोह पैमा कहते हैं। इसी तरह खिलाबाज यानी चांद और दूसरे सैयारों तक पहुंचने वाला खिलाबाज कहलाता है। आगे बढ़ के देखते हैं कि अल्फाज की जमा दी गई है, जैसा कि वाहिद और जमा। वाहिद अकेला होता है, अगर अकेले से ज़्यादा हो तो जमा कहते हैं। यहाँ पर देखिए सड़क एक ही है इसलिए इसको सड़क कहा गया। अगर सड़क बहुत सारे हों तो यानी बहुत सारे रास्ते हों, उनको क्या कहते हैं? सड़कें कहते हैं। कारखाना एक है जिसकी जमा कारखाने हैं। पर्जा एक है यानी एक पार्ट है, पर्जे बहुत सारे पार्ट्स हैं। इसी तरह सब्जी एक है, जमा जो है सब्जियां हैं। दवाई एक है, दवाइयाँ बहुत सारे हैं। इल्म की जमा उलूम है। इसी तरह आला की जमा आले हैं। सितारा की जमा सितारे हैं। तजुर्बा की जमा तजुर्बे हैं। बुलंदी की जमा बुलंदियाँ हैं। ये रहे चंद अल्फाज और जिनकी जमा। तो आगे बढ़ के देखते हैं कि जुबान शनासी। यहाँ पर देखिए चंद जुमले हैं। अब्बा ने खिलौने खरीदे, तो फूफू ने ख़त लिखा और अहमद ने तस्वीर उतारी।
यहाँ पर क्या किया गया, यहाँ पर चंद अल्फाज के नीचे ख़त कशीदा किया गया, अंडरलाइन किया गया, जैसा कि ख़रीदे, लिखा है, उतारी। ये क्या है? ये इस्म जो है, इस्म यानी अब्बा, फूफू, अमजद, जिन्होंने यहाँ पर कुछ काम कर रहे हैं, यानी कुछ वर्क कर रहे हैं, उन काम को इजहार करने के लिए जो लफ्ज़ का इस्तेमाल किया गया है वो यहाँ पर ख़त कशीदा किया गया है। यहाँ पर देखिए अल्फाज जो किसी भी काम को ज़ाहिर करें उसको क्या कहते हैं? फ़ेल कहते हैं। अंग्रेज़ी में फ़ेल को वर्ब कहते हैं, फ़ेल को वर्ब कहते हैं, यानी वो लफ्ज़ जो किसी भी इस्म के ज़रिए किया हुआ काम को ज़ाहिर करे। समझ में आ रहा है बात? उसको क्या कहते हैं? फ़ेल कहते हैं। जैसा कि हमारे क्लासेस में सिर्फ कंटेंट पर बेस किया जाएगा तो शायद आपको बोरिंग फील हो रही होगी, तो चलिए इंशाअल्लाह क्लास में थोड़ा मज़ा भी कर लें। तो यहाँ पर देखें कि हमारी गाय, जैसा कि नॉट ओनली माइन बल्कि आपकी भी, क्योंकि टेक्स्ट बुक में है ना, इसलिए। तो यहाँ पर मौजू जो है इस्तेहसान, हमारी गाय का मौजू क्या है? इस्तेहसान। मुसन्निफ़ा यानी इस हमारे गाय को लिखने वाले, सॉरी मुसन्निफ़ा नहीं बल्कि शायर हैं। हमारी गाय जो है नज़म है जिसको लिखने वाले शायर हैं इस्माइल मीठी। यहाँ पर देखिए शायर का तारुफ दिया गया है, जैसा कि जिनका नाम है मोहम्मद इस्माइल और उनका तखल्लुस है इस्माइल। उनके वालिद का नाम है शेख पीर बख्श और इसी तरह उनकी विलादत जो है बारह नवंबर बारह नवंबर अठारह सौ चवालीस में हुई, जो मेरठ में पैदा हुए थे इन्होंने। और इसी तरह इनकी वफ़ात जो है एक नवंबर 1917 में हुई। तो उनके मजमूए कलाम पर गौर किए जाएँ तो रज़ाए जवाहिर, कुलियात इस्माइल, हयात व कुलियात इस्माइल हैं। यह रहा यहाँ पर हमारी गाय को लिखने वाले शायर जो इस्माइल मीठी हैं उनका तारुफ। तो आगे बढ़ गए हम। यहाँ पर देखिए कि अल्फाज की मानी, यहाँ पर चंद अल्फाज दिए गए हैं जिनकी मानी हमको जाननी है ताकि इम्तिहानात में आसानी से लिख सकें और कोई पूछे तो उनको भी बता सकें। यहाँ पर देखिए खाक जो लफ्ज़ है जिनकी मानी है, जिसकी मानी है मिट्टी। उसी तरह तिनके जो लफ्ज़ हैं जिसकी मानी घास की पत्तियाँ। तो यहाँ पर देखते हैं ठटेरे यानी जिसकी मानी है पौधों की सूखी हुई डालियाँ जो है ठटेरे कहलाते हैं। जैसा कि बंसपत यानी जिसकी मानी है घास या चारा या पौधे या पत्ते, इन सबको हम वही लफ्ज़ से पुकारते हैं।
तो यहाँ पर देखिए कि सब्ज़ा जो लफ्ज़ है जिसकी मानी हरी घास यानी ग्रीन ग्रास। यहाँ पर देखिए मिठा जो लफ्ज़ है, मिठा, गौर फरमाइए, मिठे की मानी है छाछ। और उसी तरह सिधारी, ये जो लफ्ज़ है सिधारी है जिसकी मानी चली गई। और हम्द सना जो लफ्ज़ है जिसकी मानी है अल्लाह की तारीफ़ बयान करना यानी हम्द सना करना। ये रहे चंद अल्फाज और उनके मानी। तो आगे बढ़ते हैं बिना देर किए हुए। यहाँ पर देखिए कि अल्फाज की ज़िद, तो यहाँ पर चंद अल्फाज दिए गए हैं और उनकी ज़िद भी दिए गए हैं। जैसा कि मालिक यानी बादशाह होता है, बादशाह का ज़िद क्या होता है? बिल्कुल नौकर ही होता है। यानी बादशाह वो है जो काम का हुक्म करता है, नौकर वो होता है उस काम को करता है, यही है ना। तो यहाँ पर देखिए मालिक जो है बादशाह है, जिसकी ज़िद है नौकर। ओके, तो यहाँ पर सुबह जिसकी ज़िद शाम, हम जानते हैं और डेली देखते भी हैं। वैसे भी दुश्मन जो लफ्ज़ है जिसकी मानी है दोस्त, सॉरी मानी नहीं बल्कि ज़िद है, दुश्मन की ज़िद है दोस्त। यहाँ पर देखिए गरम जो लफ्ज़ है जिसका ज़िद है ठंडा, वैसे भी हमको ठंडा जो है बहुत पसंद आता है। यहाँ पर देखिए दिन जो लफ्ज़ है जिसका ज़िद है रात, और फ़ायदा जो लफ्ज़ है जिसका ज़िद है नुकसान। ये रहे चंद अल्फाज और उनके ज़िद। तो हम क्या करें, यहीं पर रहें? नहीं, आगे बढ़ेंगे। तो यहाँ पर देखिए कि लफ्ज़ की मुज़क्कर या मुअन्नस, यानी यहाँ पर चंद अल्फाज दिए गए हैं, उन वो जो है मुज़क्कर है या मुअन्नस है हमको पहचानना है। जैसा कि यहाँ पर देखिए लड़का जो लफ्ज़ है वो है एब्सोल्युटली मुज़क्कर ही है, क्योंकि हम जानते हैं। तो पहले ये जानें कि मुज़क्कर क्या होता है, मुअन्नस क्या होता है। मुज़क्कर वो है जो मर या सॉरी नर या मर्द को मुज़क्कर कहते हैं, यानी मेन, मेन या बॉय। ओके, तो मुअन्नस क्या है? लड़की, या कहते हैं जैसा कि फेमिनाइन एंड आल्सो औरत, उसको क्या है मुअन्नस कहते हैं। तो यहाँ पर लड़का जो है एब्सोल्युटली मेन है, बॉय है, तो इसको मुज़क्कर ही कहते हैं। औरत जैसा कि वुमेन है, ये मुअन्नस ही है। मकड़ा यानी मकड़ा जो है मुज़क्कर ही है। धोबिन जो है मुअन्नस है, क्योंकि धोबी जो है मुज़क्कर है। यहाँ पर मुअन्नस क्या होती है उसकी? धोबिन होती है। मालिन क्या है? मुअन्नस है, क्योंकि माली जो है मुज़क्कर है। शेर, शेर क्या होता है हम जानते हैं, क्योंकि अक्सर लड़कों को शेर से तशबीह दी जाती है क्योंकि शेर भी मुज़क्कर ही है।
यहाँ पर देखिए कुत्ता जो लफ्ज़ है वो एब्सोल्युटली मुज़क्कर ही है। अगर मुअन्नस हो तो हम कुत्ता को कुत्ता नहीं कहते बल्कि कुतिया कहते हैं, मुअन्नस कुतिया है। ओके, तो यहाँ पर देखिए हथनी जो है मुअन्नस है, बकरी मुअन्नस है, गाय जो है मुअन्नस है। ये रहे चंद अल्फाज दिए गए थे उनके मुज़क्कर और मुअन्नस की पहचान। तो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि यहाँ पर ज़ुबान शनासी दी गई है। जैसा कि यहाँ पर चंद जुमले, गीता ने गाना गाया था, गीता गाना गा रही है, और यहाँ पर गीता गाना गाने वाली है। यहाँ पर देखिए तीन जुमले तीन ज़मानों को बता रहे हैं, जाहिर कर रहे हैं। जैसा कि गीता ने गाना गाया था, यहाँ काम हो चुका है, यानी गीता गाना गा चुकी है। यहाँ पर देखिए गीता गाना गा रही है, यानी गीता फिलहाल गाना गाती है, यानी गा रही है, यहाँ पर काम चल रहा है। वैसे भी यहाँ पर देखिए कि गीता गाना गाने वाली है, यानी गीता अभी गाना नहीं गाई और गा भी नहीं रही बल्कि गाने वाली है। तो यहाँ पर तीन ज़माने बता रहे हैं, जैसा कि ज़माने माजी, ज़माने हाल और ज़माने मुस्तक़बिल। तो यहाँ पर देखिए वो काम जो गुजरे हुए ज़माने में अंजाम दिए जा चुके हों, दिए जा चुके कामों को क्या कहते हैं? फ़ेल माजी कहते हैं। यानी माजी वो होता है पास्ट टेंस, यानी गुजर चुका हो। यहाँ पर देखिए वो काम जो मौजूदा हाल या काम जारी रहने को जाहिर करता है, वो काम जो मौजूदा हाल या काम जारी रहने को जाहिर करता है उन्हें हम क्या कहते हैं? फ़ेल हाल कहते हैं, यानी प्रेजेंट वर्ब, प्रेजेंट टेंस। यहाँ पर देखिए कि वो काम जो आइंदा ज़माने में, यानी आने वाले ज़माने में अंजाम दे जाने को जाहिर करते हैं, यानी काम नहीं हुआ बल्कि नहीं हो रहा है, होने वाला है, आइंदा ज़माने में होने वाला है, यानी फ्यूचर। इन्हें हम क्या कहते हैं? फ़ेल मुस्तक़बिल कहते हैं, यानी फ्यूचर टेंस। ये रहे तीन ज़माने। समझ में आ गया? शायद उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। तो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए हमारा अगला सबक है लड़की भी रहमत है। अल्हम्दुलिल्लाह लड़की रहमत ही है। यहाँ पर देखिए जिसका मौजू सिन्फी इम्तियाज़ है, जिसको लिखने वाले मुसन्निफ़ जो हैं डॉक्टर इमरान मुश्ताक हैं। यहाँ पर चंद अल्फाज और उनकी मानी दी गई है, जैसा कि लफ्ज़ निगरान जो है जिसकी मानी है देखभाल करने वाला, यानी हिफाजत करने वाला, यानी प्रोटेक्ट करने वाला, सिक्योर करने वाले को निगरान कहते हैं। वैसे प्ले स्टेशन क्या होता है? जहाँ बच्चों को वीडियो गेम खिलाए जाते हैं, इसको प्ले स्टेशन कहते हैं।
वैसे भी यहाँ पर शामित जो लफ्ज़ है जिसकी मानी है मुश्किल, मुसीबत, आफत, ये सब सब एक ही मानी रखते हैं। ओके, तो यहाँ पर देखिए बड़बड़ाना यानी धीमी आवाज़ में खुद से बात करना, ये जो है बड़बड़ाना कहलाता है। नादान जो लफ्ज़ है जिसकी मानी बेवकूफ़ यानी वकूफ़ के बगैर। तो मैं जानता हूँ और उम्मीद भी करता हूँ कि ये क्लास आपको अच्छी लगी होगी। अगर आप इस क्लास को पसंद करते हो तो लाइक ज़रूर कीजिए और अपने साथियों के साथ शेयर कीजिए और उसी तरह कमेंट में बताइए कि क्लास अच्छी कैसी लगी। इंशाअल्लाह हम अगली क्लास में मिलेंगे। तो तब तक के लिए खुदा हाफिज़, दुआ में याद कीजिए।